Hello friends, class tenth computer application online class की सीरीज़ में आज हम देखेंगे chapter three introduction to HTML का डे सेवन, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं HTML list. So friends, list के बारे में आप सभी अच्छे से जानते होंगे कि जो लिस्ट होती हैं वो हमारे डेटा और इंफॉर्मेशन को एक लीनियर इन्फो लीनियर फॉर्म में उसको डिस्प्ले कराने के लिए हम लिस्ट जनरेट करते हैं। तो सो H T M L list क्या होता है? वो H T M L list कोई अदर टाइप की लिस्ट नहीं होती है, वो सिंपल वही लिस्ट होती हैं जो हम पढ़ते हैं और हम लिस्ट जनरेट करते हैं basically. So H T M L list are the structure to display information in linear form over the web page. Web page पर आ, हमारे पास कुछ आइटम्स होते हैं, वो लीनियर फॉर्म में डिस्प्ले कराना चाहते हैं हम आ, कुछ आइटम्स को, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास इतना समय नहीं होता है कि हम लॉट ऑफ टेक्स्ट को हम पढ़ सकें और रीड कर सकें। तो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको पॉइंट आउट करने के लिए उन इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को, आइटम्स को एक लीनियर फॉर्म में डिस्प्ले कराना चाहते हैं, उसको करा देते हैं हम लीनियर फॉर्म में, तो वो एक लिस्ट का फॉर्मेट बन जाता है, वो एक स्ट्रक्चर बन जाता है जिसको हम लिस्ट कहते हैं। ठीक है। So we will talk about the types of list, यानी कि किस कितनी तरह की लिस्ट होती है और कौन-कौन सी list H T M L support करता है, यानी कि वेब पेज पर हम किस किस तरह की लिस्ट को जनरेट कर सकते हैं। Okay, so types of H T M L list. H T M L support three types of list basically. वैसे तो कई तरह की लिस्ट हो, हो सकती है, लेकिन H T M L three types of list को सपोर्ट करता है, जिसमें आज हम केवल एक ही लिस्ट देखने वाले हैं, ordered list. ओके, सो पहली list, first first of all we will discuss about the first type of H T M list. H T M L list is ordered list. तो ordered list को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ordered list क्या होता है? It is also called number list. ये एक नंबर लिस्ट होता है, इसको नंबर लिस्ट भी कहते हैं। चाहे आप इसको ordered list कहिए, चाहे इसको आप नंबर लिस्ट कहिए, डजेंट मैटर, क्योंकि नंबर लिस्ट के नाम से भी इसको जानते हैं। Which is intended with a number alphabets in front of each item. अगर आप इस तरह की लिस्ट जनरेट कर रहे हैं जिसके ईच आइटम के फ्रंट पर, यानी कि जो भी आइटम्स आपकी लिस्ट में हैं उसके फ्रंट पर अगर आपको आ, कोई नंबर्स मिलता है, कोई अल्फ़ाबेट मिलता है, तो इस तरह की जो लिस्ट है वो आपकी नंबर्ड या ordered list कहलाएंगी। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैं अगर यहाँ पर लेता हूँ वन और मैंने यहाँ पर सिंपल दिया कंप्यूटर, टू मैंने लिखा यहाँ पर माउस, थ्री मैंने यहाँ पर लिखा कीबोर्ड।
क्लियर? तो ये क्या हमारे तीन आइटम्स हैं और इनके ईच फ्रंट पर कुछ नंबर्स हमने इंडेंट किया है। तो ये एक लिस्ट बन गई और ये इस तरह की लिस्ट जो कहलाएगी आपकी, ये कहलाएगी नंबर्ड लिस्ट कहलाएगी। इंस्टीड ऑफ नंबर्स आपको कोई अल्फ़ाबेट्स हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर अल्फ़ाबेट है तो वो भी एक नंबर्ड लिस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर? ओके, सो ये एक ordered list होती है और इस तरह की लिस्ट हम जनरेट कर सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, जो अब हम जो ordered list है उसको हम कैसे जनरेट करें, ये क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है। तो it start with O L tag, यानी कि जब आपको वेब पेज पर एक ordered list जनरेट करनी होती है तब आप जो है एक ओ एल टैग जनरेट करते हैं। क्लियर? तो अगर आप आपको ordered list जनरेट करना है तो जो बेसिकली जो ऑर्डर्ड या नंबर्ड लिस्ट है वो ओ एल टैग से स्टार्ट होती है। Clear? And each list of item start with L I tag, यानी कि लिस्ट आइटम टैग से स्टार्ट होता है। जो आपका आइटम है, जैसे कंप्यूटर है, माउस है, कीबोर्ड है, और भी कोई आइटम्स हो सकते हैं। तो ये जो आइटम है ये आइटम स्टार्ट होंगे एल आई टैग से और पूरी जो ordered list है वो स्टार्ट होगी हमारी ओ एल टैग से। क्लियर? ओ एल टैग का फुल फॉर्म होता है ordered list और एल आई का फुल फॉर्म होता है लिस्ट आइटम। जो भी आपके ordered list है, जितने भी लिस्ट आइटम उसमें आप रखेंगे उतने ही एल आई टैग का वहाँ पर यूज़ करेंगे। सो, आइए हम देख लेते हैं ओ एल टैग के बारे में। ओ एल टैग क्या है, किस तरह से इसको यूज़ करते हैं, इसके एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, इन सब के बारे में। O L tag means ordered list tag. इसके बारे में कुछ की पॉइंट्स हैं। पहली बात तो ये कि it is a container tag, ये कंटेनर एलिमेंट्स या कंटेनर टैग होता है। मतलब ये बार बार बताने की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक बार और सुन लीजिए, कंटेनर टैग जितने भी होते हैं, हैं वो उनको हमें क्लोज करना ज़रूरी होता है। क्लियर? जितने भी कंटेनर एलिमेंट्स होते हैं, तो ओ एल टैग भी हमारा कंटेनर एलिमेंट है। एट्रीब्यूट्स कौन कौन से होते हैं? एट्रीब्यूट्स आपको आपने पढ़े होंगे। एट्रीब्यूट्स का काम क्या होता है? Attributes define the additional information about the tag. जिस टैग में एट्रीब्यूट्स का यूज किया जाएगा उस टैग की जो एडिशनल इंफॉर्मेशन है उसको स्पेसिफाई डिफाइन करने के लिए हम एट्रीब्यूट का यूज करते हैं। इसमें दो एट्रीब्यूट्स हमारे होते हैं ओ एल टैग में, type and start. We will briefly discuss about the type and start attribute will be soon later. Next, इसके बारे में है यूज इनसाइड बॉडी टैग, इसको कहाँ पर यूज़ किया जाएगा। सबसे बड़ी समस्या होती है, हम टैग तो पढ़ लेते हैं, उसके बारे में जब हम कोडिंग करते हैं तो हमें समझ नहीं आता है कि हम इस टैग को कहाँ यूज़ करें, हेड सेक्शन में यूज़ करें, बॉडी सेक्शन में यूज़ करें, डिक्लेरेशन सेक्शन में यूज़ करें। तो यह कंफ्यूज होने की बात नहीं है, क्योंकि ओ एल टैग जो है वो आपको बॉडी सेक्शन मतलब बॉडी टैग के अंदर यूज़ करना है। नेक्स्ट कंटेन्स, अच्छा क्या क्या इसके अंदर रखा जा सकता है। देखिए वैसे तो लिस्ट आइटम ही रखे जाते हैं, और लिस्ट आइटम स्पेसिफाई करने के लिए आप कौन सा टैग यूज़ करते हैं, एल आई टैग, यानी कि आपके लिस्ट में जितने आइटम होंगे उतने ही एल आई टैग आप उसमें यूज़ करने वाले होंगे। ठीक है, next attributes of O L tag. O L tag के जो एट्रीब्यूट्स हैं बेसिकली टू टाइप्स एट्रीब्यूट्स होते हैं हमारे, जिनको हम वन बाय वन यहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे, समझेंगे। फर्स्ट हमने पढ़ा था ऊपर की पॉइंट में पढ़ा था type and start attribute. So अब हम इसको एक एक करके पढ़ लेते हैं कि टाइप का मायने क्या होते हैं, इसको किस तरह से यूज़ करते हैं। तो टाइप एक एट्रीब्यूट होता है, पहली बात तो समझ लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन भी आता है कई बार कि टाइप जो है आपका ओ एल यानी कि ओ सॉरी ordered list टैग का एट्रीब्यूट है। इसका काम क्या होता है, it specifies the type of list, यानी कि लिस्ट का टाइप स्पेसिफाई करेगा कि लिस्ट आपकी किस तरह की है, अल्फ़ाबेट टाइप की है, न्यूमेरिक टाइप की है, रोमन टाइप की है, किस तरह की आपकी लिस्ट है। क्योंकि अगर कहें कि ओ एल टाइप जो लिस्ट है वो चार तरह की हमारे पास लिस्ट होती है, तो चारों टाइप्स की जो लिस्ट है ऑर्डर्ड, उसका टाइप डिफाइन करने के लिए आप किस टाइप की लिस्ट जनरेट करना चाहते हैं उसके लिए आप टाइप एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे। क्लियर? सो यहाँ पर सिंटैक्स देख लेते हैं किस तरह से यूज़ करना है टाइप एट्रीब्यूट को, क्योंकि ये ओ एल टैग का टाइप एट्रीब्यूट है तो हम जो है इसको ओ एल टैग के अंदर यूज़ करने वाले हैं। और इसकी वैल्यू, वैल्यू में आएगा जिस तरह की जो, जो जिस तरह की आप लिस्ट बनाना चाहते हैं उसकी वैल्यू यहाँ पर रखेंगे। तो यहाँ पर देख लेते हैं कौन कौन सी वैल्यू यानी किन किन किस तरह की जो है हमारे पास ordered list टाइप वैल्यूज़ होती है, यानी कितने तरह की नंबर लिस्ट आप जनरेट कर सकते हैं। पहला है वन टू थ्री, इस तरह से जो अभी मैंने ऊपर, ऊपर दिखाया था, ये जो आपकी दिखाया था ये नंबर लिस्ट है, फिर चार पांच आइटम होते तो चार पाँच छः इस तरह से जाता। ठीक उसी तरह से आपका जो टाइप्स यहाँ पर कई सारे टाइप्स में यहाँ पर दिखाए गए हैं। पहला वन टू थ्री, अगर इसका इस तरह के टाइप लेंगे आप तो यहाँ पर वैल्यू की जगह वन रख देंगे। अगर इस तरह की लिस्ट चाहते हैं तो वैल्यू की जगह रोमन रख, इस तरह से कोई भी एक नंबर रख देंगे। इस तरह की चाहते हैं, या अल्फ़ाबेट्स की अपर केस अल्फ़ाबेट में चाहते हैं या लोअर केस अल्फ़ाबेट में चाहते हैं, अपर केस रोमन में चाहते हैं या लोअर केस रोमन में चाहते हैं, या आप न्यूमेरिक नंबर्स में चाहते हैं, क्योंकि ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट होता है। मतलब अगर आपने टाइप एट्रीब्यूट ये यूज़ नहीं किया है, केवल ओ एल यूज़ किया है, तब आपकी बाय डिफ़ॉल्ट हर एक आइटम के आगे इंटेंट कौन सा नंबर होगा इस तरह से होगा, क्योंकि ये default number, number list type होता है। क्लियर? सो नेक्स्ट इसमें हम देखेंगे एक सैंपल कोड ordered list का। हमने टाइप हमने टाइप तो पढ़ लिया, टाइप एट्रीब्यूट, उसको हम यूज़ कैसे करेंगे। यहाँ पर मैंने एक ओ एल टाइप लिया है स्मॉल रोमन, तो यहाँ पर आप जो है कैपिटल रोमन ले सकते हैं, कैपिटल ए ले सकते हैं, स्मॉल ए ले सकते हैं, या कोई नंबर ले सकते हैं। अगर आपने रोमन अंक लिया है तो लिस्ट बनेगी वन टू थ्री इस तरह से। अगर आपने कैप्स लिया होता तो इस तरह से बनती। ओके, क्लियर। अगर आपने ए लिया होता तो ये इस तरह से बनती, ए बी सी। अगर स्मॉल ए लिया होता तो स्मॉल ए, नंबर लिया होता नंबर। तो इस तरह से आपका जो है बन जाता है। अब हमने इस लिस्ट में केवल दो ही आइटम लिए, एक कंप्यूटर एक मोबाइल, तो दोनों के लिए हमने लिस्ट आइटम यूज़ किया है। अगर आपके पास और ज़्यादा आइटम्स होते तो आप अनदर एल I tag का यूज़ कर लेते। और नेक्स्ट एट्रीब्यूट है हमारा, नेक्स्ट एट्रीब्यूट है हमारा स्टार्ट एट्रीब्यूट। स्टार्ट का क्या काम होता है? It is use to change the beginning value of an ordered list. Basically देखा ये जाता है कि जब भी कोई लिस्ट स्टार्ट होती है तो वो फर्स्ट नंबर से स्टार्ट होती है, क्लियर। लेकिन आप चाहते हैं पहले नंबर से स्टार्ट ना कर, ना हो करके दूसरे से, चौथे से, छठे से या किसी अदर नंबर से स्टार्ट हो, तो उसका जो बिगिनिंग पॉइंट है, जो स्टार्टिंग पॉइंट है, उसको चेंज करने के लिए आप स्टार्ट एट्रीब्यूट का यूज़ कर सकते हैं। किस तरह से यूज़ करना है? ओ एल टाइप मैंने यहाँ पर रोमन ले लिया, स्टार्ट फोर। इसका मतलब क्या है? Here you your list start with fourth, यानी कि फोर्थ रोमन से आपकी लिस्ट स्टार्ट होने वाली है। लिस्ट स्टार्ट कैसी होगी? जैसे मान लो मैंने दो एट्रीब्यूट लिए, आइटम लिए, कंप्यूटर एंड मोबाइल, तो कंप्यूटर को मिलेगा फोर और उसके बाद फिफ्थ, उसके बाद सिक्स, यानी कि आपकी जो लिस्ट स्टार्ट होने वाली है फोर से स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर स्टार्ट कितना लिया हमने, फोर लिया है। सो फ्रेंड्स, ये थे आपका ordered list, उसके एट्रीब्यूट्स। तो आज हमने समझा ordered list क्या होता है, इसके एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, इसके सिंटैक्स, उसको किस तरह से यूज़ करते हैं। यहाँ पर हमने एक सैंपल कोड लिया है प्रैक्टिकल के लिए। अब हम सीधे सीधे अपने एच टी एम एल एडिटर की तरफ चलते हैं और इस कोड को रन करके देखते हैं और एक्चुअली क्या डिफरेंस है इन स्टार्ट और टाइप वैल्यू में। सो आइए चलते हैं अपने एच टी एम एल एडिटर में। ओके, ओके फ्रेंड्स, तो हम आ चुके हैं अपने एच टी एम एल एडिटर में और यहाँ पर हम चेक कर, करने वाले हैं ordered list को कैसे जनरेट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर टाइटल चेंज कर लेता हूँ और मैंने टाइटल ले लिया ordered list. Okay, ordered list title हमने ने इसलिए लिया है क्योंकि पता रहे कि हम किस तरह की लिस्ट हमने यहाँ पर जनरेट की है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर टाइटल में ordered list लिया है। आप चाहें तो और कोई भी ले सकते हो। और मैं यहाँ पर पहले एक वीजी कलर एट्रीब्यूट यूज़ करूँगा। वीजी कलर एट्रीब्यूट मैंने ले लिया येलो, ठीक है। और हम ऑयल टैग को हम कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, बॉडी टैग के अंदर। तो अभी मैं केवल ऑयल टाइप एट्रीब्यूट का यूज़ कर रहा हूँ। टाइप मैंने ले लिया, सारे टाइप के हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। O L type, sorry L type नहीं लेता, बिना किसी एट्रीब्यूट के मैं पहले एक लिस्ट जनरेट करता हूँ। ओके, बिना किसी एट्रीब्यूट के मैंने जनरेट किया। और मुझे चाहिएगा लिस्ट आइटम टैग, एक और लिस्ट आइटम टैग मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। दो टैग मैंने यहाँ पर ले लिया। अब मैं यहाँ पर अपना जो भी आइटम आप यहाँ पर लिखना चाहते हैं यूज़ कर सकते हैं। कंप्यूटर लिखने वाला था मैंने यहाँ पर, ठीक है। और क्योंकि ये एल आई टैग जो है, सॉरी ओ एल टैग जो है कंटेनर है, तो इसको यहाँ पर हम क्लोज कर देते हैं। लीजिए, ये आपका तैयार हो गया। आ, मैं इसको सेव कर लेता हूँ, सेव, और इसको मैं नाम दे देता हूँ ओ एल लिस्ट के नाम से मैंने इसको सेव कर लिया। डॉट एच टी एम एल, ये लगाना मत भूलिएगा क्योंकि बिना इसके आपका फाइल वेब ब्राउज़र पे नहीं दिखेगी। इसको हमने रन किया, ओके, ये आ गया वन एंड टू। तो यानी कि मैंने यहाँ पर कोई एट्रीब्यूट यूज़ नहीं किया है। तो डिफ़ॉल्ट टाइप जो होता है आपका लिस्ट, ordered list का, वो न्यूमेरिक होता है, नंबर्ड होता है, और डिफ़ॉल्ट स्टार्ट वैल्यू होती है आपकी वन। तो डिफ़ॉल्ट इस तरह से आएगा। अब हम यहाँ पर इसका एट्रीब्यूट यूज़ कर लेते हैं। सबसे पहले हमने एट्रीब्यूट लिया टाइप। टाइप में बाय डिफ़ॉल्ट तो नंबर आ रहा है, मैं टाइप यहाँ पर ले लेता हूँ स्मॉल ए। मैंने रन किया, देखो ए बी आ गया, क्लियर। अब मैं यहाँ पर टाइप चेंज कर लेता हूँ, दूसरा तीसरे टाइप क्या होता है मेरा कैपिटल ए, ये देखिए कैपिटल ए आ गया है, ए बी। और इसके बाद थर्ड टाइप होता है मेरा स्मॉल रोमन, और देखिए स्मॉल रोमन आ गया। इसके बाद फोर्थ टाइप होता है, फिफ्थ टाइप होता है मेरा कैप्स, कैप्स में आपका रोमन, तो कैप्स रोमन आ गया, ठीक है। ये हो गया टाइप। टाइप तो समझ आ गया होगा कि आप किस तरह से लिस्ट का टाइप डिफाइन कर सकते हैं। इसके बाद स्टार्ट, स्टार्ट का मतलब है जो आप लिस्ट बना रहे हैं वो लिस्ट आपकी जो लिस्ट में जो पहला आइटम होगा उसको क्या नंबर मिलने वाला है। मैंने यहाँ पर जो है डिफ़ॉल्ट मैंने लिया वन, वन से स्टार्ट होगा और यहाँ पर स्टार्ट मैंने दे दिया फोर, वन से स्टार्ट ना होकर के फोर। तो एज्यूम कीजिए कंप्यूटर को कौन सा नंबर मिलने वाला है, कंप्यूटर को मिलने वाला नंबर फोर, माउस को मिलने वाला नंबर फाइव। अगर मैं यहाँ पर और लिस्ट आइटम बढ़ा देता हूँ, एक लिस्ट आइटम टैग और यहाँ पर मैं इंक्लूड कर देता हूँ एल आई, और यहाँ पर मैंने लिया कीबोर्ड। तो अब बताइए, एज्यूम कीजिए वीडियो को पॉज करके कि अब जो कीबोर्ड को जो नंबर मिलने वाला क्या मिलने वाला, सीधी सी बात सिक्स नंबर मिलेगा, तो क्योंकि फोर से स्टार्ट है। अगर यहाँ पे मैं स्टार्ट में कर देता हूँ वन, तो एज्यूम कीजिए अब किसको क्या नंबर मिलने वाला, द वन टू थ्री। तो आई थिंक स्टार्ट एट्रीब्यूट भी आपको समझ में आ गया होगा, टाइप एट्रीब्यूट भी समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर मैं टाइप में ले लेता हूँ ए। आप कहोगे कि ए टाइप की अगर लिस्ट होगी तो उसको कैसे स्टार्ट करेंगे, तो देखिए अब ये ए वन लिया स्टार्ट, तो ए से स्टार्ट हो रहा है। अब मैं यहाँ पर ले लेता हूँ थ्री, थ्री लेने से क्या होगा, ये सी से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर रोमन अगर अंक ले लेते हैं, मैंने लिया रोमन और यहाँ पर दिया स्टार्ट वन, तो देखिए ये आपका वन से स्टार्ट हो रहा है और मैंने यहाँ पर दिया थ्री, तो ये आपका थ्री से स्टार्ट हो रहा है। तो इस तरह से हम ordered list बना सकते हैं। पांच तरह के लिस्ट टाइप हमारे पास होती हैं। नंबर लिस्ट होता है, upper case alphabet, lower case alphabet, upper case Roman, lower case Roman, clear, और एक आपका आ जाता है नंबर। तो नंबर क्योंकि डिफॉल्ट होता है, और ओ एल क्या कैसा होता है, आपका कंटेनर एलिमेंट होता है, clear.
So thanks for watching this video. यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए।